हाय फ्रेंड्स, मैं आपकी पूजा, Pooja ki rasoi Ghar में आपका स्वागत है। मैं आपके लिए एकदम नई नई टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ जो आपका काम बनाए आसान। घंटों का काम होगा मिनटों में। आपका समय और पैसे दोनों बचने वाले हैं। अगर आपको वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share करें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहली टिप्स शर्ट को लेके है। पुरानी शर्ट होती है, हम फेंक देते हैं, फेंकिए बिल्कुल नहीं, इससे बहुत ही अच्छा चीज़ बनने वाला है। आप देख के हैरान हो जाएंगे। शर्ट को पहले उल्टा कर लेते हैं, बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइजर बनने वाला है ये। देखिए इस तरह से उल्टा कर लेना है और जो नीचे का भाग है इस तरह से मोड़ लेना है। देखिए इस तरह से आप चाहें तो इसमें डोरी बांध सकते हैं या रबड़ बैंड लगा सकते हैं, जो आपके पास हो आप इस तरह से दबा के रबड़ बैंड लगा दीजिए। ना इसे काटना है ना इसे सीलना है। यह इतने काम की चीज़ है कि आप देखते ही बनाएंगे। देखिए इस तरह से रबड़ बैंड मैंने लगा दिया है। फिर इसे सीधा करते हैं। देखिए मैंने सीधा कर लिया है। अब क्या चाहिए, इस तरह से हैंगर चाहिए और कोई भी डिब्बा या आप दफ्ती ले सकते हैं, जो भी आपके पास हो। इसमें डाल दीजिए इस तरह से। अब इसमें ढेरों कपड़े आएंगे। आपके पास अलमारी में जगह ना हो या फालतू कपड़े हों तो आप आसानी से इस तरह से रख सकते हैं या रोज़ वाले भी कपड़े इसमें रख सकते हैं। इसमें ढेरों कपड़े आ जाते हैं। आप देख सकते हैं मैंने कितने सारे कपड़े इसमें भर दिए हैं। देखिए कितनी आसानी से आ जाता है और यहाँ से दिखता भी है। जो आपको कपड़ा लेना हो आसानी से आप ले सकते हैं। इस तरह से आप कहीं भी टांग दीजिए। शर्ट आखिर फेंक ही देते हैं, फेंकिए बिल्कुल नहीं। इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं। यह टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। कुकर को लेके है। कुकर तो मेरा एकदम चमक रहा है, आप देख ही सकते हैं। मैं आपको ऐसी टिप्स बताऊंगी कि आपका भी कुकर इसी तरह चमकेगा, क्योंकि हम चावल बनाते हैं, दाल बनाते हैं या सब्जी बनाते हैं। सब्जी बनाने पे या पीलापन आ जाता है, दाल बनाने पर भी पीलापन आ जाता है। ये फॉइल पेपर है, फॉइल पेपर सभी के घर में मिल जाता है। इस तरह से देखिए फाड़ लीजिए। फाड़ने के बाद इसमें डाल देना है और थोड़ा सा पानी। जब आपका कुकर एकदम पीला पड़ने लगे, मांजने पे भी साफ ना हो तो आप इस तरह से रगड़ेंगे तो जो भी गंदगी है आसानी से देखिए निकलने लगेगी। कालापन पीलापन जो भी है कुकर एकदम साफ हो जाएगा बहुत ही आसानी से, क्योंकि मांजने के बाद भी नहीं छूटता है। लेकिन इस तरह से आप करेंगे, रोज़ ना करें तो हफ्ते में दो बार इस तरह से ज़रूर कुकर मांजें, बहुत ही आसानी से चमक जाएगा। अब इसे मैं धो के दिखाती हूँ आपको। देखिए मैंने इसे धो लिया है, इसी तरह एकदम चमक जाएगा नए जैसे।
आपको यह टिप्स कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएँ। अच्छा लगे वीडियो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। अब गर्मियाँ आ गई हैं, सभी को प्याज चाहिए खाने में और हम काटते हैं तो हम लोग के आँसू निकल आते हैं, लेकिन ज़्यादा ही प्याज काटना पड़ता है सभी के लिए। मैं आपको एक सी टिप्स बता रही हूँ कि बहुत ही आसानी से आप ढेरों प्याज काट लेंगे। इस तरह से देखिए, काटा वाला चम्मच इसमें डाल देना है और इस तरह का सभी के घर में मिल जाता है कद्दूकस। बहुत ही आसानी से ढेरों प्याज आप काट लेंगे, एकदम महीन महीन पतले प्याज कटते हैं और आँसू भी नहीं निकलेंगे। देखिए इस तरह से कितनी आसानी से कट गया। मैंने एक ही प्याज आपको काट के दिखाया है। इस तरह से आप ढेरों प्याज काट सकते हैं। देखिए कितने सुंदर एकदम पतले पतले हुए। आप सलाद बनाएँ या इसी तरह खाने में भी दे सकते हैं। देखिए मैंने पहले से भी काट के रखा है। यह टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएँ। अब गर्मियाँ आ गई हैं, दही सभी को चाहिए। खाने में दही कभी कदा कम हो जाती है तो आप तुरंत कैसे जमाएँ कि ताकि आपके घंटों में आपका दही फिर से तैयार हो जाए, ताकि सभी कोई खा सके। मैं आपको एक आसान सी टिप्स बता रही हूँ। देखिए, मैंने दूध ले रखा है, दूध हल्का गुनगुना है और इसमें मैंने दही का जोरन डाल रखा है। एक चम्मच दही का जोरन मैंने डाला है। दूध ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का गुनगुना ही होना चाहिए। अब इसमें आप दही डालें और इस तरह का आप ले सकते हैं। रोटी रखने वाला हॉट पॉट है ये, आप रख देंगे तो बहुत ही जल्दी, बहुत ही आसानी से दही जम जाती है। एक घंटे में दही जम के तैयार हो जाएगी क्योंकि गर्मी का दिन है। अगर आप जल्द से जल्द दही चाहिए जमा हुआ तो इस तरह से आप हॉट पॉट में रख सकते हैं। बहुत ही जल्दी कुछ ही घंटों में यह जम के तैयार हो जाती है। यह टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएँ। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। चावल बच जाता है तो मुश्किल हो जाती है, कोई खाता नहीं है। ये बासी चावल का क्या करें, फेंक भी नहीं सकते हैं क्योंकि अनाज है। या सही है चावल, आप देख सकते हैं। इसका कुछ नया बनाया जाए। देखिए मैंने मिक्सी ग्राइंडर लिया है, इसमें थोड़ा सा मैंने नमक डाला है, इसमें चावल डाला है, नमक डाला है। अब लाल मिर्च पाउडर या खाने वाला सोडा है, इससे एकदम बहुत नई चीज़ तैयार होगी, आपको खाने में भी बहुत मज़ा आने वाला है। और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे पीस लेंगे। देखिए इस तरह से ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा सा ही पानी डालना है। थोड़ा सा पानी डाल के इसे मैं पीस के आपको दिखाती हूँ। पानी मैंने डाल दिया है, मैं पीस के लाती हूँ। देखिए मैंने पीस लिया है और पीस के इसे कढ़ाई में डाल दिया है। गैस की फ्लेम मीडियम है, इसे बराबर चलाते हुए दो मिनट इसे पकाना है। इससे बहुत ही अच्छे पापड़ बनते हैं। देखिए मैं छत पे आ गई हूँ, यह थोड़ा सा ठंडा हो चुका है। इस तरह से गोली बना लेना है और पॉलीथीन लगा के हल्का तेल मैंने लगाया उसमें पहले और फिर उसके बाद पॉलीथीन से मैंने बना दिया है। नीचे की पॉलीथीन में और ऊपर की पॉलीथीन में ऑयल लगा देना है और हल्के हाथ से दबा के देखिए ढेरों मैंने पापड़ तैयार कर लिए हैं और इस तरह से थोड़ा तिलौरी भी मैंने बना लिया है।
क्योंकि यह गर्मी का दिन है, एक ही दिन में सूख जाता है। धूप बहुत तेज हो रही है। इस तरह से आपके चावल ख़राब भी नहीं होंगे, नई चीज़ बन जाएगी। जब आपको चाय पीना है तो इसे फ्राई करें और चाय के साथ मज़ा लीजिए। है ना कमाल की टिप्स। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। ये वायर को लेके है। मिक्सी वायर इधर उधर फैला रहता है, कभी किचन में पानी पड़ जाता है तो तार में पानी भी आ जाता है। इसलिए आप क्या करें, इस तरह से इसको मोड़ लें सभी तार को। देखिए इस तरह से पूरा मोड़ लेना है और इसमें एक रबड़ बैंड लगा देना है। इससे यह होगा तार इधर उधर फैलेगा नहीं और इस तरह से एक जगह रहेगा। इसे साइड में रख देते हैं। चलिए देखिए यह ज्वेलरी बैग है, सभी के घर में आती है। जब हम सोना या चांदी खरीदते हैं तो इस तरह से बैग मिलता ही मिलता है और इधर उधर हम फेंक देते हैं। इसे फेंकिए नहीं, इसे आप नए तरीके से यूज़ कर सकते हैं। यह डबल टेप है, डबल टेप सभी के घर में मिल जाता है। बहुत ही आसान सी टिप्स है। इस तरह से डबल टेप लगा देना है बैग में। देखिए मैंने दोनों तरफ लगा दिया है। ये देखिए सामने से मैं दिखा रही हूँ आपको, लाइट से चमक रहा है। देखिए इस तरह से, और इस तरह से आप कहीं भी चिपका दें। जहां आप मिक्सी ग्राइंडर रखते हैं वहां आप इस तरह से किचन में दबा दें। देखिए कितनी आसानी से यह चिपक गया है। आपका तार सेफ हो जाएगा, ना चूहा काटेगा ना पानी पड़ेगा, बहुत ही आसानी से इसमें आ जाता है। आगे एकदम नई नई टिप्स है, आप ज़रूर देखिए, बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखिए, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। देखिए इस तरह से तार रख के बैग बंद कर देना है, ये सेफ हो चुका है। यह टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं क्या है। आप देख सकते हैं डबल टेप मैंने लगा दिया है और जो बैग है इस तरह से चिपका देना है। आप इस तरह से भी इसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही कमाल की टिप्स है, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। देखते ही आप बनाएंगे। देखिए इस तरह से आप चम्मच, चाकू, छिलनी कुछ भी रख सकते हैं, इसका भी यूज़ कर सकते हैं। आपको इनमें से कौन सी टिप्स एंड ट्रिक्स पसंद आई है कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर मेरे चैनल पर नए आए तो मेरे चैनल को Subscribe करें, Like करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं आपके लिए नई नई टिप्स लाती रहूँगी, मुझे यकीन है आपको पसंद आएगी। बाय।